गुरु वशिष्ठ को सादर प्रणाम।
आओ राजन, कहो कैसे आना हुआ? सब ठीक है ना?
गुरुदेव, क्या कहूं, मेरे मन की विडंबना मुझे ही खाए जा रही है। मेरी तीन तीन रानियों के होते हुए मुझे पुत्र रत्न की प्राप्ति नहीं हुई है गुरुदेव। मैं इसीलिए बड़े आस लगाकर आपके पास आया हूं गुरुदेव।
राजन, तुम्हें इतनी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। तुम्हारे पुत्र होंगे, अवश्य होंगे, और एक नहीं चार पुत्रों की प्राप्ति होगी। वो चारों पुत्र बड़े ही होनहार होंगे। राजन, तुम्हें श्रृंगी ऋषि को बुलाना होगा एवं पुत्र कामना यज्ञ कराना होगा।
जैसी आज्ञा गुरुदेव। ओम श्री गणेशाय नमः स्वाहा। ओम अग्निदेवताभ्याय नमः स्वाहा। ओम सूर्यदेवताभ्याय नमः स्वाहा। ओम वासुदेवाय नमः स्वाहा। ओम अग्निदेवताभ्याय नमः स्वाहा। ओम पवन देवताभ्याय नमः स्वाहा। राजन, मैं तुम्हारे इस कार्य से अति प्रसन्न हूं। मैं तुम्हें एक खीर पत्ता दे रहा हूं। इस खीर पत्ते को आप तीनों रानियों में आपस में बांट देना। समय आने पर आपके घर संतान होगी। जैसी आज्ञा भगवन। महारानी देखें हम आपके लिए क्या लाए हैं। ये लीजिए खीर और तीनों रानी आपस में बांट लें।
भय प्रगट कृपाला दीन दयाला, कौशल्या हितकारी, हर्षित महातारी मुनि मनहारी, अद्भुत रूप विचारी। लोचन अभिरामा तनु घन श्यामा, निज आयुध भुज चारी, भूषण बन माला नयन विशाला, शोभा सिंधु खरारी। कहे दो कर जोरी स्तुति तोरी, कही विधि करहूँ अनंता। माया गुण ज्ञाना तीत अमाना, वेद पुराण भगवंता। करुणा सुख सागर सब गुण आगर, जही गावही श्रुति संता। सो मम हित लागी जनु अनुरागी, प्रगट भय श्री कंता। ब्रह्मांड निकाया निर्मति माया, रोम रोम प्रतिवेद कहे। मम और सोबासी यही उपहासी, सुनत धीरे मति थिर न रहे। उपजा जब ज्ञाना प्रभु मुस्काना, चरित बहुत विधि कीन चाहे। कही कथा सुनाई मात बुझाई, जही प्रकार सुत प्रेम लहे। माता पुनि बोली सोमति डोली, तजहु तात यह रूपा। की जय शिशुलीला अति प्रिय शीला, यह सुख परम अनूपा। सुन बचन सुजाना रोदन ठाना, होई बालक सुर भूपा। यही चरित जे गावही हरि पद पावही, ते न पवही भव कूपा। विप्र धेनु सुर संत हित, लीन मनुज अवतार। निज इच्छा निर्मित तनु, माया गुण गोपार।
अरे सुनती हो, राजा दशरथ के घर में पुत्रों की प्राप्ति हुई है।
का है? हाँ
चलो चलती हो।
हाँ हाँ चलो,
पूरे नगर में ना ढिंडोरा मचा है।
बड़ी खुशी की बात है बिन्ना। देखो तो राजा दशरथ जी के घर में बड़े दिनों में तो खुशियां छाई हैं। बाजे बाजे हाँ बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
हाँ बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
प्रगट भये हैं दीन दयाला, अवधपुरी में छायो उजाला। प्रगट भये हैं दीन दयाला, अवधपुरी में छायो उजाला। प्रगट भये हैं दीन दयाला, अवधपुरी में छायो उजाला। पल न झूल रहे, पल न झूल रहे चारों भैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
नौमी तिथि मधुमास पुनीता, सकल पक्ष अभिजित हरि प्रीता। मध्य दिवस अति शिव न धामा, पावन काल लोक विश्रामा। शीतल मंद सुरभि बहु पाऊ, हर्षित सुर संतन मन चाहू। भव सागर भव सागर के पार लगैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
दशरथ द्वार फूल अति बरसे, नर नारी सुर नर मुनि हर से। कौशल्या मायति सुख पावे, नारायण को गोद खिलावे। दशरथ पुत्र जन्म सुन काना, मानहु ब्रह्मा नंद समाना। गोदी खेल रहे, हाँ गोदी खेल रहे दशरथ के छैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
हाँ बाजे बाजे ए बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
परम प्रेम मन पुलक शरीरा, चाहत उठाने करत मन धीरा। आकर नाम सुनत सुख होई, मोरे ग्रहिया बा प्रभु सोई। परमानंद पुरी मन राजा, कहाँ बुलाई बजावहूँ बाजा। किलकारी किलकारी भरे रघुरैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
गुरु वशिष्ठ कहाँ गया हूँ कहारा, आए ब्राह्मण सहत नृप द्वारा। आसन देहु राजन बैठाए, बड़े भाग्य गुरु जो तुम्हें आए। के कई और सुमित्रा दो, सुंदर सुते जन्मे भय दो। क्षीर सागर क्षीर सागर के जन्मे बसैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
वह सुख संपत्ति समय समाजा, कहीं ना सकही सारद यही राजा। राम लखन और भरत शत्रुघ्न, देखत जिन्हें अघाउत नहीं मन। नामकरण मुनि है करवाए, दिव्य बसन भूषण है गाए। दीन दुखियों की दीन दुखियों की टेर सुनैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
हाँ बाजे बाजे ए बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
मगन हुए पुरी के नर नारी, उत्सव नाचत तीनों महतारी। ब्रह्मा शिव सब करत प्रणामा, धन धन कौशलपुर धामा। ब्रह्मा शिव सब करत प्रणामा, धन धन कौशलपुर धामा। पार भक्तों की पार भक्तों की करने को नैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
हाँ बाजे बाजे ए बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में। बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में। बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में। बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में। बाजे बाजे अवधपुर बधैया सखीरी, राजा दशरथ के अंगना में।
चूमत मुखड़ा लख महतारी, पूरन भय सब काम, पूरन भय सब काम।
मत मुखड़ा लख महतारी, पूरन भय सब काम, पूरन भय सब काम।
बार बार निरेखत छवि न्यारी, मुस्की भरे श्री राम, मुस्की भरे श्री राम।
चूमत मुखड़ा लख महतारी, पूरन भय सब काम, पूरन भय सब काम।
काम कोटि छवि श्याम शरीरा, नील कंज हृदय गंभीरा। अरुण चरण पंकज नख ज्योति, कमल दलहन बैठे जन मोती। रेख कुल से धज अंकुश सोहे, रूप लुभानऊ मन को मोहे, रूप लुभानऊ मन को मोहे। प्रभु दीनन के हे हितकारी, भज लो सीताराम, भज लो सीताराम।
चूमत मुखड़ा लख महतारी, पूरन भय सब काम, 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 पूरन भय सब काम।
अले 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 अले। आजा मेरा लल्ला, आजा, आज मैं तुझे अपने हाथों से स्नान कराऊंगी। मेरा राजा बेटा, आजा मेरे लाल, चल। अले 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 अले। चल चल, अब मैं तुझे तेल फुलेल लगा दूं। ऐसे ऐसे। हम्म अरे अब अच्छे अच्छे वस्त्राभूषण तो पहना दूं। हम्म मेरा लाला, मेरा छोना। हम्म आजा, अब मैं तुझे काजल लगा दूं, किसी की नजर ना लगे मेरे राम को। हम्म देखो तो मेरा राम कितना सुंदर लगता है ना। अच्छा बेटे, अब तू पालने में झूल, हम्म क्योंकि इष्टदेव भगवान की पूजा भी तो करनी है। <laughs> मेरा लाल। चलो अब रसोई घर से पकवान तो ले आऊं, इष्टदेव भगवान को भोग लगाना है। अरे ये बालक कौन है? मेरा राम तो, वो तो पालने में सो रहा है। भला देखूं, देखूं तो ये ये मुझे कहीं कोई भ्रम तो नहीं हो रहा? अरे ये क्या, जहां देखती हूँ मुझे एक ही बालक नजर आ रहा है। ये मैं क्या देख रही हूँ? हे भगवान, ये ये मेरे साथ क्या हो रहा है? मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। ये कौन सा भ्रम है? हाँ, यहाँ भी वही, हाँ, वहां भी वही। नहीं नहीं ईश्वर, नहीं नहीं, ये कैसे संभव है? प्रभु, प्रभु मुझे भय लग रहा है। प्रभु ऐसा न कीजिए, आप अपने बालक रूप में ही वापस आ जाइए प्रभु। मुझे डर लग रहा है, मैं ये रूप नहीं देख सकती प्रभु। आपका ये विराट रूप मैं नहीं देख सकती प्रभु। मुझे भयभीत न कीजिए, आप अपने बालक रूप में ही आ जाइए प्रभु, अपने बालक रूप में ही आ जाइए, अपने बालक रूप में ही आ जाइए।
माता, डरो मत माता, अरे डरती क्यों हो? मैं तो आपके यहां पुत्र रूप में अवतरित हुआ हूं। शंका तनिक मत करो मां, तुम्हें कोई डर नहीं व्यापेगा। मैं ही नारायण हूं, मैं ही ब्रह्मा हूं और मैं ही शिव हूं। मैं ही समस्त ब्रह्मांड में वास करने वाला हूं। मुझ में सब समाये हुए हैं। ये तो मेरे सौभाग्य की बात है कि आप जैसी माता मुझे मिली। आप जैसी मां को पाकर मैं धन्य हो गया हूं, धन्य हो गया हूं। अब आप मुझसे बिल्कुल नहीं डरना, घबराना नहीं। मैं अपने भक्तों की रक्षा और दुष्टों का विनाश करने पैदा हुआ हूं। माते, ये बात आप अपने तक ही रखना, किसी से ना बताना। तथास्तु माते, तथास्तु, तथास्तु।
छन छन छननन छन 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 छननन छन छन। ला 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 ला। छन छन छननन छन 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 छननन छन छन।
ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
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 उंगली पकड़ अंगना फिरत राजा जो किरनिया।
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 ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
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 देख राम माता ही निजे अद्भुत रूप अखंड, रोम रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मांड। अगणित रवि शशि शिव चतुरानन, बहुगिरी सरते सिंधु मही कानन। काल कर्म गुणे ज्ञान स्वभाव, सोई देखा जो सुना न काहू। देखी माया सबे विधि गाढ़ी, अति सभीते जोरे कर ठाड़ी। देखा जीवे नचा वही जाही, देखी भगती जो छोरही ताही। तन पुलकित मुख बचन नयावा, नयन मूंदे चरणन सिरनावा। विस्मय बनते देख महतारी, भय बहुरी शिशु रूप खरारी। बार बार कौशल्या विनय करही कर जोरी, अबे जाने कबहू व्यापे प्रभु मोहि माया तोरी। बाल चरते हरि बहु विधि कीन्हा, अति आनंद दसन कह दीना। कछुक काले बीते सब भाई, बड़े भये परिजन सुखदाई।
छन छन छननन छन छन।
ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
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 उंगली पकड़ अंगना फिरत राजा जो किरनिया।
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 ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
हनुमान, तुम मेरे रुद्र रूप हो। मैंने तुम्हें श्री राम की भक्ति के लिए अवतरित किया है। आज बड़ी खुशी की बात यह है कि मेरे इष्ट देव श्री राम ने अयोध्या नरेश राजा दशरथ के यहां माता कौशल्या की कोख से जन्म लिया है। मेरी इच्छा श्री राम के दर्शन की हो रही है। क्या तुम मेरे साथ नहीं चलोगे?
क्यों नहीं प्रभु, अवश्य चलूंगा। मैं भी प्रभु राम के दर्शन करूंगा। प्रभु, पर मुझे करना क्या होगा?
हनुमान, तुम्हें छोटे से बानर का रूप धारण करना होगा और मैं बन जाऊंगा मदारी। मैं तुम्हें अयोध्या ले चलूंगा, तुम्हारे गले में रस्सी बांधकर नाच नचाऊंगा। फिर देखना कितना मजा आएगा। भगवान श्री राम देखना तुमसे कितना प्रेम करेंगे।
हाँ हाँ प्रभु, क्यों नहीं, मेरा तो जन्म ही उनकी सेवा के लिए हुआ है। प्रभु, नेक कार्य में देरी किस बात की, अब चला जाए।
बेटे राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, देखो कौन आया है। अरे अपने घर में एक मदारी आया है और एक छोटा सा बंदर भी लाया है। चलो मैं तुम्हें बंदर का नाच दिखाने लिए चलता हूं।
आओ बच्चों, बंदर का नाच देखो, बंदर का तमाशा देखो। आज ऐसा खेल दिखाऊंगा, बंदर को नचाऊंगा कि ना आपने पहले कभी देखा होगा और ना कभी बाद में देखेंगे। और हाँ, खेल खत्म होते ही अपने घरों से आटा, दाल, चावल सीधा लाना बिल्कुल ना भूलें। आइए देखते हैं बंदर का तमाशा, बंदर का नाच, बंदर का तमाशा बंदर के नाच के साथ अद्भुत खेल दिखाएंगे।
अच्छा राजन, अब मदारी बाबा को छुट्टी दें, अब हमें अपने घर जाना है, फिर कभी आएंगे।
नहीं पिताजी, मुझे वही बंदर चाहिए, मुझे वही बंदर चाहिए पिताजी, मैं वही बंदर लूंगा, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मैं वही बंदर लूंगा।
बेटे, वो मदारी बाबा की रोजी रोटी है। अगर तुम मदारी बाबा का बंदर ले लोगे तो मदारी बाबा क्या करेगा?
मैं वही बंदर लूंगा।
मदारी बाबा, मेरा बेटा राम तुम्हारे बंदर के लिए मचल रहा है। आप इस बंदर को राम को दे दीजिए, आपको जो चाहिए ले लें, पर यह बंदर मेरे राम को दे दें। नहीं राजन, ये संभव नहीं है। मेरा बंदर मत मांगिए, मैं इसे नहीं दे सकता। अच्छा राजन, मैं चलता हूं। सुमंत जी, जाओ, चारों ओर जंगल पहाड़ी में ढूंढो, बंदर कहां मिलेगा। राम के लिए बंदर लेकर आओ। सैनिकों से कहो बंदर ढूंढने अभी रवाना हो जाएं। जो आज्ञा महाराज। सिपाहियों, राजा साहब की आज्ञा का पालन किया जाए। जो आज्ञा मंत्री जी, चलो।
प्राणनाथ, सुनते हैं? देखिए, अपने राम की हालत दिनों दिन बिगड़ती ही जा रही है। खाना पीना सब छोड़ दिया है इसने। कितना दुर्बल हो गया है मेरा राम। कुछ कीजिए स्वामी, कुछ कीजिए। मुझसे मेरे राम की ऐसी हालत देखी नहीं जाती स्वामी, कुछ कीजिए।
हाँ कौशल्या, मैं भी इसी चिंता में पड़ गया हूं। जब से वो मदारी बाबा का बंदर राम ने देखा है, तब से राम ने अपना यही हाल बना रखा है। अब जैसी विधाता की मर्जी। महाराज की जय हो। महाराज, हमने चारों ओर ढूंढा पर हमें बंदर कहीं नहीं मिला और ना ही मदारी का कुछ पता चला है। अब आप ही बताओ महाराज, क्या किया जाए? सुमंत जी, मेरे ध्यान में सिर्फ एक ही बात खटक रही है। तुम लोग ऋषिमुख पर्वत जाओ, वहां वानरराज सुग्रीव रहते हैं। उनके पास अनेकों वानर हैं, वो वानरों के राजा हैं। उन्हीं से कहना, शायद वो इस समस्या को हल कर सकें।
वानर राज सुग्रीव को अयोध्या नरेश दशरथ के मंत्री का सादर प्रणाम स्वीकार हो।
आओ सुमंत जी, मेरे लिए क्या सेवा है? मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं?
महाराज, अयोध्या के राजा दशरथ जी के पुत्र राम बंदर के लिए रूठे हुए हैं। उन्होंने खाना पीना सब कुछ त्याग दिया है। महाराज, आप उनकी धारणा को समझकर उनकी समस्या का हल करें सुग्रीव राज।
सुमंत जी, भला महाराज दशरथ की आज्ञा का पालन हम क्यों नहीं करेंगे? आपको जितने वानर चाहिए सेवा में हाजिर कर दूंगा। हनुमान, और ये काम हम आपको सौंपते हैं। आप बल बुद्धि विद्या के चतुर हो, जाओ और वानर रूप में उनको धैर्य धराओ। जो आज्ञा सुग्रीव राज जी, अभी अयोध्या प्रस्थान करता हूँ।
राजा दशरथ की जय हो।
आओ सुमंत जी, समस्या का हल हुआ कि नहीं? महाराज, वानर राज सुग्रीव ने एक ऐसा वानर भेजा है जो कि सब बातों में निपुण है। ये देखिए।
प्रणाम महाराज, प्रभु के चरणों में हनुमान का प्रणाम स्वीकार हो प्रभु।
भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए।
भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए।
हाँ, भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए।
भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए।
दशरथ द्वार बजाए डमरू, दशरथ द्वार बजाए। भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए।
भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए।
रुद्र रूप दूजा शिव जी बनाए, हनुमत को बहु भांति नचाए। राम दरस की कपि की आशा, दिखा रहे हैं अजब तमाशा। वानर रूप लगे अति प्यारा, शिव शंकर जब करे इशारा। राम भक्त हनुमान अवध में, राम भक्त हनुमान अवध में अपनी कला दिखाए। भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए। धर आए हैं भेष मदारी, सतीपति भोले भंडारी। लेत विदा जब भई दुखारी, राम रिसा गए अवध बिहारी। शिव भोला कैलाश को आए, दर्शन पाकर अति हर्षाए। तज दीने प्रभु भोजन पानी, तज दीने प्रभु भोजन पानी, दुखी होके सब बताए। भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए। दशरथ द्वार बजाए भोला, दशरथ द्वार बजाए भोले शंकर बने मदारी, डमरू दशरथ द्वार बजाए।
<laughs> आज अवसर बड़ा ही अच्छा है जो आज चारों भाई सरयू में स्नान कर रहे हैं। आज मैं इन चारों भाइयों को एक एक करके काल के हवाले कर दूंगा। मेघनाथ, समय गुजरता जा रहा है, अब ज्यादा देर करना उचित नहीं, जल्दी ही कुछ करना चाहिए। हम्म। आ, राम भैया,
भैया, क्या हुआ जो आप अचानक इतने विचलित हो रहे हैं?
राम भैया, किसी जानवर ने मेरा पानी के भीतर पैर पकड़ रखा है। मैं, मैं इसे बाहर निकाल कर ही दम लूंगा। आज चाहे जो हो, इस जानवर की तो खैर नहीं।
बाल रूप में रामचंद्र ने कितनी लीला दई दिखलाए, और आनंद दिया माता को दशरथ फूले नहीं समाए। एक समय जब चारों भैया सरजू नदी में रहे नहाए, मेघनाथ रावण का बेटा मगर रूप धर पहुंचो आए। छतियन गहरे पानी भीतर पैर लखन का लिया दबाए। भारी कष्ट सहे सरजू में लखन मगर से छूटे ना। भैया भैया राम बचाओ, लक्ष्मण जोरों से चिल्लाए, लक्ष्मण जोरों से चिल्लाए। भैया भैया राम बचाओ, लक्ष्मण जोरों से चिल्लाए। दौड़ पड़े हैं सबरे भैया, गरम रेत में रहे लुटाए, जान के लाले उसके पड़ गए। मेघनाथ मन में घबराए, राम लखन और भरत शत्रुघ्न। उसका लीना खेल बनाए, खबर लगी है राजमहल में। दशरथ जी वहां पहुंचे आए, मगर देख भारी बालू में। दशरथ गए सना का खाए, भीड़ लगी देखन वारन की। मगर देख भारी बालू में, दशरथ गए सना का खाए। भीड़ लगी देखन वारन की, उंगली रहे हैं दांत दबाए। दीनहीन जाना राजा ने, मन में दया गई है यार। पीट रहे थे प्रभु लातों से, लक्ष्मण घूसा रहे जमाए। भरत प्रहार करे लाठी से, रहे शत्रुघ्न भी गुस्से। अब दशरथ ने हाथ पकड़ के है बेटे से कहा सुनाए, बेटा राम से मत मारो, इसकी देओ जान बचाए। करी कृपा है मेघनाथ पर, निठुर दुष्ट को दिया बचाए। भागा रावण पुत्र वहां से, कपटी अपना रूप छिपाया। बदपुरी आए राजा जी, विश्वामित्र बड़े संकट में। मन में अपने करे विचार, साधु संत बहुत दुख पावे। राक्षस करते अत्याचार, साधु संत बहुत दुख पावे। साधु संत बहुत दुख पावे, राक्षस करते अत्याचार। अवधपुरी श्री राम जन्म लय है, जग के जो पालनहार। जाऊं अवध को कल ही सवेरे, अब करने को नहीं अवार। चले मुनि जी अवधपुरी को, लंबी लंबी लई डगधार। है स्नान किया सरजू में, फिर पहुंचे मुनि राजन द्वार। नौकर चाकर पहरा दे मैं, पूछन लागे पहरेदार। विश्वामित्र मुनि तब बोले है चाकर से बचन उचार, है चाकर से बचन उचार। विश्वामित्र मुनि तब बोले है चाकर से वचन उचार, कह दो जाकर के राजन से। मुनि आए संदेश हमार, राजन आए लेन मुनि को। भेंटत दो हाथ पसार, राजमहल ले गए लिवा के। आदर मान किया मुनिवर का, कीन्हा राजन ने सत्कार। पूछन लागे कुशल मुनि से, कैसे आना हुआ तुम्हारे। इस पर जवाब दिया राजा को, इस पर जवाब दिया राजा को। बिंदु आगे लिखो सुधार, बिंदु आगे लिखो सुधार, बिंदु आगे लिखो सुधार, बिंदु आगे लिखो सुधार।
छन छन छननन छन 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 छननन छन छन। छन छन छननन छन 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 छननन छन छन।
ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया,
ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
उंगली पकड़ अंगना फिरत राजा जो किरनिया।